हलो, हलो बच्छों कैसे हो, आच्छे हो, ओके, आज मैं आपको बताऊंगी वर्स्तों के बारे में, चीजों के बारे में कि वैर किस स्थती में है, कहां है, छोटी, बड़ी, मोटी, पतली, इसके विशे में मैं आज तुम्हें कुछ बताती हूँ, तो बच्छे सुनेंगे, देखेंगे, ओके, यह देखे, यहां हमारे पास दो पेड़ हैं, ठीक है, दो पेड़ हैं, दोनों में क्या अंतर है, एक पेड़ बड़ा है, और एक पेड़ छोटा है, यह छोटा और बड़ा, ठीक है, तो इसमें क्या अंतर है, छोटे और बड़े का, यह छोटा पेड़ ये बड़ा प्री ठीक है बच्चो इसके बाद आता है ये दो बच्चे हैं इसमें क्या फरक है एक बच्चा मोटा है और एक बच्चा पतला है ठीक है मोटा और पतला ठीक है इसके बाद हमारे पाद दो टोकरिया हैं दोनों में फल रखे हैं अब आप देखो इस टोकरी में कम फल हैं और इसमें जादा फल हैं तो हमने क्या देखा कम और जादा कम फल और जादा फल ठीक है इसके बाद ये हमारे पाद दो जार हैं दो मरतबार हैं एक खाली है और एक भरा ठीक है ये खाली है इसमें कुछ नहीं है इसमें लडू है तो हमें क्या पता चला खाली और भरा ठीक है बच्छो आगे चलते हैं हम आप हमारे पास ये क्या है दो टेबल है ठीक है दोनों टेबल है बॉल है ठीक है इस टेबल के उपर बॉल है बॉल कहा है उपर किसके उपर टेबल के उपर और यहां बॉल कहा है टेबल के नीचे टेबल से नीचे ठीक है आपको क्या समझ में बच्चो उपर और नीचे कोई बस्तु उपर है और कोई बस्तु नीचे है उपर नीचे आगे चलते हैं यह दो घर हैं इसमें एक टैडिवियर एक खरगोश घर के अंदर है और एक खरगोश घर के बाहर है देखो विच्छो दिख रहा है न कि कै तो हमें इस से क्या पता चला कि कोई चीज अंदर है और कोई चीज बाहर है तो अंदर बाहर का हमें पता चला इधर खरगोश घर के अंदर है और यहां खरगोश घर के बाहर है अंदर बाहर यहाँ दो औरत है वो क्या है एक पास है एक दूर है ठीक है एक औरत पास है एक दूर है या फिर एक आगे है और एक पीछे है आगे पीछे ठीक है आगे पीछे या पास और दूर ठीक है हमें क्या पता चला पास और दूर आगे और पीछे ठीक है बच्छो आभी मैंने आपको जो बताया वो समझ में आया ठीक है बच्छो फिर मैं आपको और कुछ बताऊंगी ओके